Hello, good evening to all of you. कैसे हो डियर स्टूडेंट्स? I hope आप सभी लोग ठीक हो। गाइज आज की क्लास बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है क्योंकि आज की क्लास में हम लोग इंग्लिश का मॉक टेस्ट लगाएंगे, है ना। और इस मॉक टेस्ट में क्वेश्चंस का जो लेवल रहेगा वही क्वेश्चंस का लेवल आपके आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो क्लास सभी विद्यार्थी को देखना है, कोई भी विद्यार्थी वीडियो स्किप करके नहीं जाएगा। सभी विद्यार्थी को रेगुलर क्लास करना है, है ना। हमेशा मैं डेली डेली क्लास करवाता हूँ, आप लोग डेली डेली क्लास कीजिए, रेगुलर बेसिस पे कीजिए, जिससे आपको आपके आने वाले एग्जाम में फ़ायदा हो सके, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो क्लास स्टार्ट करने से पहले यदि आप लोग इस चैनल पे नए हो, पहली बार हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को हिट कर लो। और यदि अब तक आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन नहीं हुए हो तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए, ठीक है। तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए आपको टेलीग्राम ऐप पे जाना होगा, वहाँ Study with Ritesh सर्च करना होगा और हमारे चैनल को ज्वाइन कर लेना होगा। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, कॉमन एरर से है, है ना। तो आइए एक बार डायरेक्शन पढ़ लेते हैं। In the following question some of the sentences have errors and some have none. Find out which part of sentence has an error. The number of that part of is your answer. If there is no error that answer is D. यानी कहने का मतलब ये है गाइज कि आपको एक सेंटेंस दिया रहेगा, ठीक है। जैसा कि आप सभी विद्यार्थी देख रहे हैं कि आपको एक सेंटेंस दिया हुआ है, आपको इस सेंटेंस में किस पार्ट में एरर है वो बताना है। यदि पार्ट ए में एरर है तो आपका आंसर पार्ट ए हो जाएगा, यदि पार्ट बी में एरर है तो आपका आंसर पार्ट बी हो जाएगा, यदि आपका एरर पार्ट सी में है तो आपका आंसर सी हो जाएगा। यदि आपको लगता है कि नहीं यार इस सेंटेंस तो पूरी तरह से सही है, है ना, इसमें कोई भी एरर नहीं है, तब आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी पार्ट डी, है ना। समझ में आ गया ना। यदि सेंटेंस में कोई भी एरर नहीं रहता है तो आपको आंसर डी पिक करना है, है ना, जो कि दिया हुआ है नो एरर। चलिए ठीक है, तो देखिएगा मैं सेंटेंस को रीड कर रहा हूँ। सेंटेंस है we saw sand sculptures in the beach या नो एरर, ठीक है। यानी ये सेंटेंस है we saw sand sculptures in the beach no error. तो आपको बताना है यहाँ पर इस सेंटेंस में किस पार्ट में एरर है। यदि एरर नहीं है then आपका आंसर डी हो जाएगा। तो बताइएगा। जैसा कि आप सभी विद्यार्थियों को मालूम है कि आज मैंने आप लोगों का टेस्ट लिया था, वही टेस्ट पेपर आज की इस वीडियो में मैं एनालिसिस कर रहा हूँ। तो आप लोग फिर से एक बार आंसर दीजिए, बताइए कि आप लोगों ने टेस्ट पेपर में क्या आंसर दिया था। वेरी गुड, यानी जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन बी दिया है वो सही है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर सैंड स्कल्पचर्स के पहले आर्टिकल दी का प्रयोग होगा, क्यों होगा? तो आइए एक बार सेंटेंस को फिर से रीड करते हैं। We saw sand sculptures in the beach, यानी इस सेंटेंस का अर्थ क्या हुआ? तो इसका अर्थ हुआ कि हम लोगों ने बीच पर सैंड स्कल्पचर्स को देखा। तो देखिए सैंड स्कल्पचर्स का मतलब क्या हुआ? तो सैंड का मतलब क्या होता है? रेत, है ना, बालू, ठीक है, और स्कल्पचर्स का मतलब क्या होता है, मूर्ति कला, ठीक है। तो अब इस सेंटेंस को पूरा पढ़िए, इसका अर्थ क्या हो जाएगा। तो हम लोगों ने बीच पर रेत या बालू पर बनाई गई मूर्ति कला को देखा है ना। तो ये तो एक, एक तरह का खास चीज़ हुआ है ना। तो खास चीज़ का जब भी, भी चर्चा हो, ठीक है, यहाँ पर देखिए खास चीज़ हुआ है क्योंकि आ, रेत या बालू पर मतलब मूर्ति कला ये तो हर कोई नहीं कर सकता है ना, उस पर कलाकारी हर कोई तो नहीं दिखा सकता है, तो ये तो खास चीज़ हुआ। तो खास चीज़ के पहले हम लोग हमेशा आर्टिकल दी का यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सेंटेंस किस तरह से हो जाएगा, तो we saw the sand sculptures in the beach, यानी हम लोगों ने बीच पर रेत या बालू से, रेत या बालू पर बनाई गई मूर्ति कला को हम लोगों ने देखा, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए देखिएगा सेकंड नंबर क्वेश्चन है, everybody in the office has left early haven't they no error. बताइएगा इस सेंटेंस में किस पार्ट में एरर नज़र आता है आपको। यदि इस सेंटेंस में कोई भी एरर नहीं है then आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। तो जल्दी से बताइएगा, जल्दी से सभी स्टूडेंट बताएंगे जी, वेरी गुड। यानी जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन डी दिया है वो सही है। यानी इस सेंटेंस में गाइस कोई भी एरर नहीं है, है ना। देखिए सेंटेंस पूरी तरह से अपने में सही है, everybody in the office has left early haven't they, but यहाँ पर एरर दे सकता था। कहाँ एरर दे सकता था, तो यहाँ हैवेंट दे की जगह आपको have they होता, तब आपका एरर जो है इसी वाले पार्ट में यानी ऑप्शन सी में हो जाता, तब आपका ऑप्शन सी आंसर हो जाता। बट यहाँ पर सही है हैवेंट दे। क्यों सही है, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है ना, ये क्वेश्चन, क्वेश्चन टैग का क्वेश्चन है। आप लोगों ने नाइन्थ और टेंथ में पढ़ा होगा क्वेश्चन टैग, तो वहाँ पर आप लोग इसके रूल को जानते होंगे, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन टैग जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, टॉपिक है अपने में ही, जो नाइन्थ और टेंथ में पढ़ना होता है आप लोगों को। तो ये क्वेश्चन टैग से पूछा गया क्वेश्चन है, तो यहाँ पर जो सेंटेंस है वो पूरी तरह से सही है, है ना, बट एरर दे सकता था। कहाँ एरर दे सकता, कहाँ एरर दे सकता था, मैं फिर से बता रहा हूँ। यहाँ पर have they दे देता तब आपका आंसर यही हो जाता, क्योंकि यहाँ पर हैवेंट दे जो है अपने में सही है। देखिए ये वाला पार्ट भी सही है, एवरीबॉडी इन द ऑफिस, है ना, और हैज़ लेफ्ट अर्ली, हैज़ के साथ वर्ब थ्री का प्रयोग होता है जो कि हुआ ही हुआ है, है ना, ये भी सही है। हैवेंट दे ये क्वेश्चन टैग से आ गया तो ये भी सही है, यानी सेंटेंस पूरी तरह से सही है, कोई भी एरर नहीं है। देन आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, The teacher told that the students should have gone to the library instead of having wasted their time. No error. बताइए इस सेंटेंस में आपको कहाँ गलत नज़र आ रहा है, इस सेंटेंस में कहाँ गलत किया हुआ है आपको बताना है। यदि इस सेंटेंस में भी कोई भी गलती नहीं है देन आपका आंसर ऑप्शन डी यानी नो एरर हो जाएगा। तो बताइएगा जल्दी से, बताइए जल्दी से।
तो देखिए गाइज यहाँ पर जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन ए दिया है ना वो सही है, ठीक है। तो यहाँ पर जो गलत, अ, सेंटेंस में जो गलती है वो पार्ट ए वाले में गलती है, ठीक है। तो आपका आंसर जो है ए हो जाएगा। फिर से मैं बता रहा हूँ, अगर पार्ट ए में आपको गलत नज़र आता है तो पार्ट ए आंसर हो जाएगा। यदि आपको लगता है नहीं पार्ट बी में गलत गलती है हुआ है तो पार्ट बी आपका आंसर हो जाएगा। यदि पार्ट सी में लगता है कि गलती है तो आपका आंसर पार्ट सी हो जाएगा। यदि लगता है कि भैया कोई भी गलती नहीं है इस सेंटेंस में, देन आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। तो अब आप देखिए पार्ट ए में गलती कहाँ है, तो देखिए पार्ट ए में गलती यहाँ पर है guys, the teacher told that. तो यहाँ पर टोल्ड की जगह ना सेड का यूज होगा। क्यों होगा? क्योंकि देखिए टोल्ड के बाद हमेशा ऑब्जेक्ट आता है, आप लोगों ने भी पढ़ा होगा, जैसे ही टोल्ड मी होता है ना, ही टोल्ड मी यानी उसने मुझसे कहा। ऐसा तो नहीं होता ना ही टोल्ड that, ऐसा सेंटेंस तो आप लोगों ने देखा भी नहीं होगा ना ही सुना होगा। तो हमेशा याद रखना टोल्ड का प्रयोग भी सही है, लेकिन टोल्ड के बाद यहाँ पर ऑब्जेक्ट आना चाहिए था, लेकिन ऑब्जेक्ट आया नहीं है, इसीलिए हम लोग टोल्ड की जगह सेड का यूज करेंगे। अगर सेड का यूज करते हैं तब जाकर ये सेंटेंस पूरी तरह से सही हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो एरर था वो पार्ट ए वाले में था, तो पार्ट ए जो है आपका आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। चलिए देखिएगा फोर नंबर क्वेश्चन है, choose the correct alternatives out of the four, ठीक है। यानी आपको एक सेंटेंस दिया गया है और चार ऑप्शंस भी दिए गए हैं, तो आपको बताना है इस सेंटेंस में जो अप्रोप्रिएट वर्ड जो है, जो उचित वर्ड है वो कौन सा है दिए गए चार ऑप्शंस में से, उसी को फिल करना है, ठीक है। तो सेंटेंस को पढ़िए, सेंटेंस है his reputation has been dash by his foolish acts, ठीक है। तो बताइए क्या इंक्रीज होगा जी। अब पहले सबका मतलब जान लेते हैं। इंक्रीज का मतलब क्या होता है, बढ़ना, ठीक है, और डिक्रीज का मतलब क्या होता है, घटना, सबको पता है। रिट्राइव्ड का मतलब क्या होता है, पुनः प्राप्त करना, ठीक है, किसी भी चीज़ को प्राप्त करते हो तो वहाँ पर रिटायर्ड का यूज कर सकते हो। टेंटेड का मतलब क्या होता है, भ्रष्ट होना, खराब होना, ठीक है। तो अब आइए अब हम लोग सेंटेंस को पढ़ते हैं और उसका अर्थ समझने का कोशिश करेंगे। उसके बाद जो है इसमें से कौन सा वर्ड का यूज होगा वो आप लोग खुद ही बता दोगे, ठीक है। तो देखिए सेंटेंस का मतलब हुआ his reputation, यानी जो उसकी प्रतिष्ठा है उसके मूर्खतापूर्वक हरकतों से, अब बताइए क्या हो रही है, बढ़ रही है, घट रही है, पुनः प्राप्त हो रही है या खराब हो रही है, बताइए क्या ऑप्शन में होगा। जल्दी से सभी विद्यार्थी बताएंगे। अब तो आपको सब चीज़ का मतलब भी पता चल गया किस वर्ड का क्या मीनिंग है, तो बताइए आंसर क्या होगा। यानी उसकी प्रतिष्ठा उसके मूर्खतापूर्वक हरकतों से क्या हो रही है, बढ़ रही है। जी नहीं, ऐसा तो होगा नहीं, घट रही है, ये भी नहीं होगा। रिट्राइव्ड हो रही है, जी बिल्कुल नहीं। तो टेंटेड हो रही है, जी हाँ टेंटेड, क्योंकि इसका मतलब क्या हो जाता है, इसका मतलब होता है भ्रष्ट हो रही है ना, खराब हो रही है। समझ में आ गया ना, उसकी मूर्खतापूर्वक हरकतों से उसकी जो क्या है प्रतिष्ठा है, रेप्यूटेशन है, वो क्या हो रही है, खराब हो रही है। तो ऑप्शन डी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। यदि वीडियो पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, और चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर।
चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, meditation is dash way to calm your nerves. बताइए यहाँ पर क्या होगा, ए बेस्ट होगा, वन ऑफ द बेस्ट होगा, या द बेस्ट होगा, या एन बेस्ट होगा? जल्दी से सभी विद्यार्थी आंसर करेंगे जी। तो देखिए सेंटेंस को पढ़िए और इसका अर्थ समझिएगा। इसका अर्थ हो जाएगा कि मेडिटेशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा है ना, मेडिटेशन बहुत ही अच्छा तरीका है हमारे दिमाग को शांत करने के लिए, है ना। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, बहुत ही अच्छा का सेंस आ रहा है, तो हमेशा याद रखना बहुत ही अच्छा का मतलब होता है द बेस्ट, ठीक है। जैसे हम लोग बोलते हैं ना राम बहुत ही अच्छा लड़का है, तो क्या बोलते हैं, Ram is the best boy बोलते हो ना। ये डिग्री वगैरह पढ़े होगे तो आप इसमें पता होगा आप लोग को, सुपरलेटिव डिग्री है ना, ये सब कंपेरेटिव डिग्री, तो ये सब पढ़े हो तभी जाकर ये आपको समझ में आएगा। तो देखिए नहीं भी आ रहा है तो मैं यहाँ पर पूरी तरह से समझाने का कोशिश करूँगा और I hope आप लोग समझ जाओगे। तो देखिए यहाँ पर मेडिटेशन है वो बहुत ही अच्छा क्या है, तरीका है हमारे दिमाग को शांत करने के लिए। तो अब बताइए बहुत ही अच्छा का सेंस आ गया तो क्या होगा, meditation is the best way to calm your nerves, ठीक है। तो ऑप्शन सी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना। चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। तो चलिए अब बताइएगा आप लोग, आपको यहाँ पर बताना है सिनोनिम्स बताना है, ठीक है। सिनोनिम्स बताना है यानी choose the one which best express the meaning of the given word synonyms, ठीक है। तो बताइए बैरन, बैरन का मतलब क्या होता है? तो चलिए ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शन है इंसेन है, रफ है, इनफर्टाइल है, लश है। तो जल्दी से सभी विद्यार्थी बताएंगे जी, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो देखिए बैरन का मतलब क्या होता है, बंजर, है ना, बंजर या इनफर्टाइल भी बोल सकते हो आप लोग, अनुपजाऊ बोलते हो ना। जैसे देखिए पहले आप लोग इतना समझ लीजिए, बंजर होता है, इनफर्टाइल होता है, यानी आप लोग खेती वेती करने जाते हो तो देखते हो ना वहाँ पर एकदम मिट्टी जो है एकदम बंजर सी हो जाती है, है ना, वो उपजाऊ नहीं होती है, अनुपजाऊ होती है। तो बैरन का मतलब क्या होता है, बंजर, है ना, इनफर्टाइल। तो अब बताइए क्या होगा इसका सिनोनिम्स। इंसेन होगा, इंसेन तो होगा नहीं, इंसेन का मतलब क्या होता है, पागल होता है। रफ होगा, रफ भी नहीं होगा क्योंकि इसका मतलब होता है कठोर, असभ्य है, ये भी उचित है ही नहीं। इनफर्टाइल जो कि आपको दिया हुआ है और मैंने बताया था कि बैरन का मतलब बंजर होता है यानी इनफर्टाइल होता है, अनुपजाऊ बोलते हो ना, अनुपजाऊ मिट्टी। तो बैरन का बेस्ट सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, इनफर्टाइल हो जाएगा। लश, लश का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है जोर से मारना या जोर से कुचलना, इस तरह से बोल सकते हो, ठीक है। तो ऑप्शन जो है सी आपका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि बैरन का मतलब बंजर होता है, इनफर्टाइल का मतलब भी बंजर होता है। समझ में आ रहा है ना। और यदि फर्टाइल रहता तब क्या आप लोग, फर्टाइल होता तब आप लोग क्या समझते, तो फर्टाइल का मतलब होता है एकदम उपजाऊ। समझ में आ रहा है ना। किसी भी वर्ड के पहले इन या अन आ जाता है तो आप लोग समझ सकते हो वो जस्ट उसका अपोजिट हो जाता है, ठीक है। तो फर्टाइल का मतलब क्या होता है, उपजाऊ, इनफर्टाइल का मतलब क्या हो जाएगा, अनुपजाऊ, ठीक है। चलिए चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एब्सटेन बताना है, एब्सटेन का आपको सिनोनिम्स बताना है, तो बताइएगा इंसिस्ट होगा, परसिस्ट होगा, रिफ्रेन होगा, रेसिस्ट होगा। एब्सटेन का सिनोनिम बताना है, इंसाइस्ट होगा, परसिस्ट होगा, रिफ्रेन होगा या रेसिस्ट होगा। जल्दी से सभी विद्यार्थी आंसर करेंगे जी। तो देखिए एब्सटेन का मतलब क्या होता है, तो एब्सटेन का मतलब होता है परहेज करना, बचना, ठीक है। क्या होता है? परहेज करना, बचना। तो अब बताइए, इतना चीज़ आप लोग जान गए, तो अब देखिए इंसिस्ट, इंसाइस्ट का मतलब क्या होता है, तो इंसाइस्ट तो होगा नहीं, क्योंकि इसका मतलब क्या होता है, किसी चीज़ पर जोर डालना, है ना, प्रभाव डालना, मतलब जोर देना उस चीज़ पे, तो क्या कह सकते हो जोर देना, है ना, तो ये तो होगा नहीं। परसिस्ट ये भी नहीं होगा, परसिस्ट का मतलब क्या होता है, तो दृढ़ रहना, ठीक है, दृढ़ रहना ये भी नहीं होगा। रिफ्रेन होगा, तो जी हाँ, रिफ्रेन का मतलब भी क्या होता है, परहेज करना, बचना, है ना, तो आप लोग समझ सकते हो। तो रिफ्रेन, रिफ्रेन का अर्थ ही होता है परहेज करना, बचना। इसके साथ जो है फिक्स प्रीपोजिशन फ्रॉम का यूज किया जाता है, ये भी चीज़ याद रखना, ठीक है। रिफ्रेन का अर्थ होता है परहेज करना, बचना, और इसके साथ जो फिक्स प्रीपोजिशंस का यूज करते हैं हम लोग, फ्रॉम का प्रयोग करते हैं, ठीक है। और रेसिस्ट तो होगा नहीं, क्योंकि रेसिस्ट का मतलब क्या होता है, विरोध करना, मना करना, तो ये तो होगा नहीं। तो इसका जो एब्सटेन का जो बेस्ट सिनोनिम्स हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, रिफ्रेन, ठीक है। तो एब्सटेन का मतलब मैं क्या बताया, परहेज करना, बचना। रिफ्रेन का मतलब भी वही होता है, परहेज करना और बचना, ठीक है। चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है काउंटरफीट। काउंटरफीट का मतलब क्या होता है, तो बताइएगा इसका बेस्ट सिनोनिम्स क्या होगा। इसमें ऑप्शन दिया हुआ है कांस्टेंट, अननोन, बायस्ड, फेक। सभी विद्यार्थी आंसर करेंगे जी। काउंटरफीट का आपको सिनोनिम्स बताना है, ऑप्शन में दिया हुआ है कांस्टेंट, अननोन, बायस्ड, फेक। तो देखिए काउंटरफीट का मतलब क्या होता है जी, तो इसका मतलब होता है नकली, जाली बोल सकते हो आप लोग, ठीक है, यानी बोल सकते हो नॉट जेन्युइन, ठीक है, नॉट जेन्युइन बोल सकते हो, या फिर इसका एक और सिनोनिम्स हो जाएगा फैक्टिटियस, ठीक है, फैक्टिटियस। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आप लोग को बता रहा हूँ, नोट करना चाहो तो कर सकते हो, ऐसे ही क्वेश्चन जो है आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे, आप लोग देख लेना, ठीक है। तो मैं तो कहूँगा आप लोग नोट कर लो और इस चीज़ को रिवीजन करो, क्योंकि मैं यहाँ से काफ़ी चीज़ आप लोग को बताता हूँ। तो देखिए काउंटरफीट का मतलब क्या हो जाएगा, तो नकली, यानी जो जेन्युइन नहीं है ना, नॉट, नॉट बी जेन्युइन, जो जेन्युइन है ही नहीं, नकली है, जाली है, फैक्टिटियस है। तो अब बताइए क्या होगा इसके सिनोनिम्स, कांस्टेंट होगा जी नहीं, कांस्टेंट का मतलब क्या होता है, स्थिर होता है। अननोन होगा ये भी नहीं होगा, क्योंकि इसका मतलब होता है अज्ञान, है ना, अज्ञात, सॉरी। बायस्ड होगा तो ये भी नहीं होगा, इसका मतलब क्या होता है, झुका हुआ। फेक होगा, जी हाँ, फेक का मतलब क्या होता है, नकली होता है, है ना। आप लोगों ने देखा भी होगा बहुत से ऐसे लोग हैं जो फेक आईडी वगैरह बनाते हैं, तो फेक का मतलब क्या होता है, नकली। समझ में आ रहा है ना। चलिए चलिए देखिएगा, नेक्स्ट है, नेक्स्ट वर्ड है नोवाइस, ठीक है। नोवाइस का मतलब क्या होता है, तो सबसे पहले आप लोग बताइए नोवाइस का सिनोनिम्स क्या हो जाएगा। जल्दी से सभी विद्यार्थी बताएंगे नोवाइस का सिनोनिम्स क्या होगा। चलिए ऑप्शंस में दिया हुआ है एक्सपर्ट, स्पेशलिस्ट, जर्नलिस्ट, बिगनर। जल्दी से सभी विद्यार्थी आंसर करेंगे जी। नोवाइस का आपको सिनोनिम्स बताना है। ऑप्शन में एक्सपर्ट दिया हुआ है, स्पेशलिस्ट दिया हुआ है, जर्नलिस्ट दिया हुआ है, बिगनर दिया हुआ है। तो देखिए नोवाइस का मतलब होता है अनुभवहीन, है ना, जिसको अनुभव है ही नहीं किसी भी कार्य में या किसी भी चीज़ में, वो क्या है, अनुभवहीन है, है ना, या बोल सकते हो एक तरह से नौसिखिया है, है ना, बिगिनर है वो, अभी शुरुआती मतलब मैच्योर नहीं हुआ है उतना वो, ठीक है, यानी अनु-, अनुभवहीन है, नौसिखिया है, है ना, यानी a person who is new at any work, यानी मतलब ऐसा व्यक्ति है वो बिल्कुल नया है किसी भी काम में, अनुभवहीन है, नौसिखिया है, है ना, उसको किसी भी चीज़ का ज्ञान नहीं है, तो क्या एक्सपर्ट होगा वो? तो एक्सपर्ट तो होगा नहीं, क्योंकि एक्सपर्ट का मतलब विशेषज्ञ होता है। स्पेशलिस्ट भी नहीं होगा, क्योंकि स्पेशलिस्ट का अर्थ भी विशेषज्ञ होता है। जर्नलिस्ट होगा ये भी नहीं होगा, क्योंकि जर्नलिस्ट का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है जो अनेक विषयों की जानकारी रखता है उसको क्या बोलते हैं, जर्नलिस्ट बोलते हैं। बिगिनर होगा तो जी हाँ, बिगिनर जो है इसका राइट सिनोनिम्स हो जाएगा, क्योंकि बिगिनर का मतलब भी क्या होता है, शुरुआती, है ना, तो शुरुआती में, अ, शुरुआती वो भी क्या है, नौसिखिया है, अनुभवहीन है, तो इसका जो बेस्ट सिनोनिम्स होगा वो क्या हो जाएगा गाइज, तो ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। तो नोवाइस का अर्थ मैं क्या बताया आप लोग को, तो नोवाइस का अर्थ होता है एकदम अनुभवहीन है, यानी नौसिखिया है, है ना, बिगिनर है। डायरेक्ट आपको नोवाइस मिले तो बिगिनर समझ लेना, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यदि वीडियो पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए देखिएगा, choose the word opposite in the meaning to the given of the words, यानी आपको यहाँ पर अब अपोजिट मीनिंग बताना है, जिसको एंटोनिम्स भी बोलते हैं हम लोग, ठीक है, एंटोनिम्स, ठीक है। चलिए दिया गया वर्ड जो है आपको दिया हुआ है डिमिनिश, ठीक है, तो आपको बताना है डिमिनिश का इसका अपोजिट मीनिंग क्या होगा, इसका एंटोनिम्स क्या होगा, ठीक है। तो बताइए क्या इंक्रीज होगा, इंप्रूव होगा, डिक्रीज होगा या इंट्रोड्यूस होगा। जल्दी से सभी विद्यार्थी आंसर करेंगे जी। वर्ड जो दिया हुआ है डिमिनिश दिया हुआ है, आपको बताना है इसका एंटोनिम्स। जल्दी से सभी विद्यार्थी बताइए जी। तो देखिए मैं बताना चाहूँगा आपको डिमिनिश का मतलब क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है छोटा होना, ठीक है, छोटा होना, या बोल सकते हो क-, अ, एक मिनट, डिमिनिश का मतलब मैं क्या बताया आपको, छोटा होना, ठीक है, या फिर बोल सकते हो कम करना, ठीक है, कम करना, रिड्यूस करना बोलते हो ना, मिटिगेट करना, तो ये सब क्या है, रिड्यूस और मिटिगेट, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है, किसके, डिमिनिश के। तो डिमिनिश का अर्थ आप लोगों ने क्या सीखा, कम करना है ना, रिड्यूस कर देना, किसी भी चीज़ के स्तर को गिरा देना, यानी कम कर देना, उसको छोटा कर देना, है ना, मिटिगेट कर देना। तो अब बताओ क्या होगा, इम्प्रूव होगा? जी बिल्कुल नहीं। इम्प्रूव का मतलब क्या होता है, इम्प्रूव का मतलब सुधारना होता है। डिक्रीज तो ये तो नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर एंटोनिम्स पूछा है। डिक्रीज क्या हो जाएगा, इसका सिनोनिम्स हो जाएगा। इंट्रोड्यूस होगा? जी नहीं, इंट्रोड्यूस भी नहीं होगा। तो इंक्रीज होगा? जी हाँ, इंक्रीज होगा, क्योंकि इंक्रीज का मतलब क्या होता है, वृद्धि करना, बढ़ा देना। और यहाँ पर डिमिनिश का मतलब मैं क्या बताया, छोटा कर देना, कम कर देना, रिड्यूस कर देना, मिटिगेट कर देना। तो इंक्रीज क्या हो जाएगा, इसका बेस्ट एंटोनिम्स हो जाएगा, है ना। इसका जो बेस्ट एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि इंक्रीज का मतलब क्या होता है, वृद्धि कर देना, बढ़ा देना, ठीक है। तो ऑप्शन, ऑप्शन जो ए है आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए देखिएगा नेक्स्ट वर्ड जो दिया हुआ है कंप्लाई दिया हुआ है, आपको इसका एंटोनिम्स बताना है, ठीक है। तो जल्दी से बताइएगा, ऑप्शंस जो है दिया हुआ है आपको चैलेंज, कंप्लेन, कंफर्म, कंपेट। जल्दी से बताइए प्यारे बच्चों। तो देखिए कंप्लाई का मतलब क्या होता है, तो कंप्लाई का मतलब होता है पालन करना, है ना, पालन करना, आज्ञा का पालन करना भी कह सकते हो आप लोग, है ना, पालन करना, आज्ञा का पालन करना, आज्ञा का पालन करना, या फिर बोल सकते हो पूरा करना, ठीक है। तो देखिए मान लीजिए आपको कोई काम दिया जा रहा है और बो, और बोला जा रहा है आपसे कि पूरा कीजिए, तो एक तरह से आप क्या कर रहे हो, आज्ञा का पालन ही कर रहे हो ना। तो कंप्लाई का मतलब क्या हो जाएगा, पालन करना या आज्ञा का पालन करना। तो अब बताइए इसका एंटोनिम्स क्या होगा, कंप्लेन होगा? जी नहीं, कंप्लेन का मतलब होता है शिकायत, है ना। कंफर्म होगा, ये भी नहीं होगा, क्योंकि इसका भी मतलब होता है आज्ञा का पालन करना, है ना, पालन करना या पूरा करना। तो ये तो इसका सिनोनिम्स हो जाएगा, लेकिन पूछा क्या गया है हमसे, एंटोनिम्स पूछा गया है। कम्पीट होगा? जी नहीं, कम्पीट का मतलब क्या होता है कि बराबरी करना, है ना, प्रतियोगिता में भाग लेते हो फिर बराबरी जो करता है उसको क्या बोलते हैं, कम्पिटेटिव, कंपिटिटर बोलते हैं। तो कम्पीट का मतलब क्या हो जाएगा, कम्पीट का मतलब होता है बराबरी करने वाला। तो चैलेंज होगा? जी हाँ, चैलेंज का मतलब क्या हुआ यहाँ पे, तो चैलेंज का मतलब होता है चुनौती देना, है ना। देखिए एक तरफ वो आज्ञा का पालन कर रहा है और एक तरफ क्या कर रहा है, वो चुनौती दे रहा है। तो ये जस्ट क्या हुआ, एक दूसरे के एंटोनिम्स हुआ कि नहीं। तो ऑप्शन ए जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, आ रहा है ना समझ में। चलिए चलिए देखिएगा नेक्स्ट वर्ड जो दिया हुआ है आपको एफ्लुएंस दिया हुआ है, इसका भी आपको एंटोनिम्स बताना है, ठीक है। तो जल्दी से बताइएगा, दिया गया ऑप्शंस जो है पॉवर्टी है, नेगलेक्ट है, इन्फ्लुएंस है, सम बैलेंस है।
तो जल्दी से बताइए एफ्लुएंस का एंटोनिम्स क्या होगा, सभी स्टूडेंट आंसर करेंगे जी। तो देखिए एफ्लुएंस का अर्थ जो है पॉजिटिव में होता है, कहने का मतलब इसका अर्थ जो है ना पॉजिटिव वे में ही होगा। तो इसका अर्थ क्या होता है, तो समृद्धि है ना, समृद्धि बोल सकते हो, धनवान है ना, जो एकदम धनवान है, धन संपत्ति से पूरा मतलब उसका घर पूरा एकदम अमीरी है, वो बोल सकते हो अमीर टाइप का है, समृद्धि है, धनवान है, धन संपत्ति से भरा हुआ है वो, ठीक है। तो उसको क्या बोलेंगे, एफ्लुएंस बोलेंगे। अब बताइए इसका एंटोनिम्स क्या होगा, नेग्लेक्ट होगा, ये तो होगा ही नहीं, क्योंकि इसका मतलब क्या होता है, नेग्लेक्ट का मतलब होता है अनादर करना, है ना, उपेक्षा करना, तो नेग्लेक्ट तो होगा नहीं। इन्फ्लुएंस होगा, ये भी नहीं होगा, इन्फ्लुएंस का मतलब क्या होता है, प्रभाव डालना, ये भी नहीं होगा। सेम्बैलेंस होगा, ये भी नहीं होगा, क्योंकि इसका भी मतलब क्या होता है, उपेक्षा करना, अनादर करना, ये तो होगा नहीं। पॉवर्टी होगा, जी हाँ, पॉवर्टी क्या हो जाता है, इसका मतलब निर्धनता है ना, गरीबी, ठीक है। तो आ गया ना समझ में, एफ्लुएंस का जो एंटोनिम्स हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, पॉवर्टी हो जाएगा, क्योंकि एफ्लुएंस का मतलब मैं क्या बताया, समृद्धि यानी धनवान है, पॉवर्टी का मतलब क्या होता है, गरीबी। समझ में आ रहा है ना। चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है इडियम्स एंड फ्रेजेस से है। तो चलिए सेंटेंस को हम लोग रीड करते हैं। सेंटेंस है do not run down your friends in public, ठीक है। तो आपको बताना है रन डाउन का इडियम फ्रेजेस क्या होगा, इसका अर्थ क्या होता है। तो सबसे पहले रन डाउन का अर्थ क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है आलोचना करना, ठीक है, आलोचना करना, निंदा करना, ठीक है, अपमान करना भी बोल सकते हो आप लोग, ठीक है। तो ये सब जो है इसका अर्थ हुआ। रन डाउन का अर्थ क्या होता है, आलोचना करना, निंदा करना, ठीक है, या अपमान करना। तो अब देखिए क्या होगा, फाइट विथ होगा, जी नहीं, फाइट विथ से तो कोई लेना ही देना नहीं है। फॉलो होगा, ये भी नहीं होगा। मेक ए मेंशन ऑफ होगा, ये भी नहीं होगा। क्रिटिसाइज होगा, क्योंकि क्रिटिसाइज का मतलब क्या होता है जी, आलोचना करना, निंदा करना, है ना, अपमान करना। तो देखिए इस सेंटेंस का अर्थ क्या होता है, सेंटेंस का अर्थ हो जाएगा डू नॉट रन डाउन, यानी don't criticise your friend in public, यानी अपने दोस्त की जनता में आलोचना मत कीजिए, है ना, मत करो। समझ में आ रहा है ना, यही इस सेंटेंस का अर्थ हो जाएगा, यानी अपने दोस्त की पब्लिक में निंदा मत कीजिए, मत करिए, ठीक है। तो ऑप्शन डी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ, ठीक है। ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए वर्ड जो है ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लेना है। क्रिटिसाइज, क्रिटिसाइज इसका मतलब ही होता है निंदा करना, आलोचना करना, ठीक है। चलिए देखिएगा नेक्स्ट इडियम फ्रेजेस है।
Next idiom, idioms and phrases है, चलिए पढ़िएगा। The two famous writer crossed swords with each other on every issue, ठीक है, यानी यहाँ पर जो दिया हुआ है क्रॉस्ड स्वॉर्ड्स, ठीक है, क्रॉस्ड स्वॉर्ड्स जो दिया हुआ है, आपको इसका मतलब पता होना चाहिए कि एक इडियम फ्रेजेस है, इसका मतलब क्या होता है। तो इसका मतलब होता है झगड़ा करना, है ना, झगड़ा करना, लड़ाई करना, है ना, यानी बोल सकते हो कि फाइट विथ समबॉडी, यानी किसी के साथ झगड़ा करना। तो अब बताइए क्या होगा, तो क्या होगा, crossed the road on meeting, ये तो होगा नहीं, क्योंकि इसका अर्थ मैं क्या बताया, झगड़ा करना है ना, फाइट वाइट करना। टुक डिफरेंट रूट्स, ये भी नहीं होगा। डिसएग्री, ये भी नहीं होगा। तो देखिए क्या है, ऑप्शन ए फाउट फिजिकली, यानी मतलब यहाँ पर फा-, फाइट का जो है वर्ब टू का प्रयोग किया गया है, तो फाइट का मतलब क्या होता है, लड़ना, यानी वो फिजिकली क्या कर रहे हैं, फाइट कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए इस सेंटेंस का अर्थ क्या हो जाएगा, मैं आपको बता रहा हूँ। तो इस सेंटेंस का अर्थ हो जाएगा द टू फेमस राइटर्स, ठीक है, fought physically with each other on the every issue. तो देखिए इसका अर्थ हो जाएगा दो प्रसिद्ध जो लेखक हैं, दो प्रसिद्ध लेखकों ने प्रत्येक मुद्दे पर क्या किया, फाइट किया है ना, फिजिकली फाइट किया। तो ऑप्शन जो ए है आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को याद कर लेना, क्रॉस्ड स्वॉर्ड्स का मतलब ही होता है फाइट विथ समवन, ठीक है। ये इडियम फ्रेजेस है, आपको इसका मतलब याद करना ही होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू एग्री टू समथिंग, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है, ये देखिए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस है, ठीक है, इस चीज़ को भी याद कर लेना। अब यहाँ से हम लोग वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस देखेंगे, तो आपको बताना है टू एग्री टू समथिंग, इसको एक शब्द में क्या बोलेंगे, यानी किसी बात के लिए अनुमति या स्वीकृति का मिलना, उसे क्या बोलेंगे, यानी किसी बात के लिए अनुमति मिलना या स्वीकृति मिलना, उसको एक शब्द में क्या कहेंगे, एश्योर कहेंगे। जी नहीं, एश्योर का मतलब क्या होता है, सुनिश्चित करना, ये तो होगा नहीं क्योंकि यहाँ पर सुनिश्चित करना जैसा कुछ तो बोला नहीं गया है, ठीक है। एडेप्ट होगा, ये भी नहीं होगा क्योंकि इसका अर्थ क्या होता है, तो अनुकूल बनाना, ठीक है, अनुकूल बनाना। अब देखिए अडहेर होगा, अडहेर ये भी नहीं होगा क्योंकि इसका मतलब क्या होता है, पालन करना, है ना, यानी किसी भी विचारधारा को मतलब पालन करना या आज्ञा वाज्ञा मानना, ये भी नहीं होगा। तो एसेंट होगा, जी हाँ, एसेंट का मतलब क्या होता है, एसेंट का मतलब हो जाएगा अनुमति या स्वीकृति, ठीक है। तो समझ में आ गया ना, इसका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस क्या हो जाएगा, डू एग्री टू समथिंग का तो एसेंट हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब मैं क्या बताया, किसी भी बात के लिए अनुमति या स्वीकृति का मिलना, ठीक है। तो एसेंट जो है इसका भी मतलब क्या होता है, अनुमति या स्वीकृति, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
चलिए देखिएगा नेक्स्ट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस देखना है आपको, बताना है। चलिए बताइएगा ए लवर ऑफ बुक्स यानी बुक से प्यार करने वाले को एक शब्द में हम लोग क्या कहेंगे? बिब्लियोमैनियक बोलेंगे या बिब्लियोफाइल बोलेंगे या बिब्लियोग्राफर बोलेंगे या बाइलिंग्विस्ट बोलेंगे? जल्दी से सभी स्टूडेंट आंसर कीजिएगा। सभी स्टूडेंट को बताना है ए लवर ऑफ बुक्स यानी बुक से प्यार करने वाले को क्या कहते हैं? जो किताबों से प्रेम करता हो, प्यार करता हो, उसको एक शब्द में क्या बोलेंगे जी? तो वेरी गुड, क्या कहेंगे उसको? बिब्लियोफाइल कहेंगे, ठीक है, बुक प्रेमी, किताब प्रेमी बोल सकते हो, है ना। तो ये लवर ऑफ बुक्स को क्या कहेंगे? बिब्लियोफाइल कहेंगे। अब देखिए बाइलिंग्विस्ट किसको कहा जाता है? तो ऐसा व्यक्ति जो दो लैंग्वेजेस बोलता हो, यानी a person who speak two languages, उसको क्या कहेंगे? तो उसको बाइलिंग्विस्ट कहते हैं। समझ में आ रहा है ना? चलिए चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। चलिए अब आपको बताना है, चलिए एक बार पढ़ लेते हैं क्या सेंटेंस, क्या कुछ कहा गया है। तो देखिए, in the following questions group of four words are given, in each group one word is correctly spelled, find the correctly spelled word. यानी आपको यहाँ पर चार वर्ड जो है दिए हुए होंगे, चार में से आपको एक वर्ड जो है सही दिया हुआ, सही दिया हुआ होगा, तो आपको वही सही वर्ड जो है चूज़ करना है, है ना। यानी फाइंड करना है कि इसमें से, इन चारों में से जो वर्ड दिया हुआ है इसमें से सही वर्ड एक कौन सा दिया हुआ है, ठीक है। तो बताइएगा कॉलम सही है? जी नहीं, कॉलम का स्पेलिंग ही गलत है, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। कंडेम सही है, ये भी गलत है, ठीक है। सिम्टम्स, सिम्टम ये भी गलत है, ठीक है। यानी यहाँ पर सही क्या है? जब ये, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, तो सही क्या है आप ही बताइए। तो क्या है? ऑटम होगा, है ना, ऑटम, ये जो है सही है। तो ऑप्शन बी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब मैं बता देना चाहता हूँ आप लोगों को कलम को कैसे लिखते हैं, इसका सही लिखना होगा आपको इसको, तो कैसे लिखिएगा? तो सी ओ एल है ना, यू एम एन, ठीक है, इस तरह जो है कॉलम लिखते हैं हम लोग, जो कि सही हो जाएगा, ठीक है। ऑटम ये तो अपने में सही था, इसका मतलब क्या होता है? तो पतझड़ होता है। कॉलम का मतलब क्या होता है? स्तंभ, स्तंभ होता है, ये तो पता ही होगा आप लोग को। कंडेम ये भी जो है गलत है, अभी मैं आपको बताया था कंडेम का मतलब क्या होता है। देखिए कंडेम का भी मतलब होता है आलोचना करना, निंदा करना, जो कि अभी मैंने क्रिटिसाइज एक वर्ड यूज किया था, तो क्रिटिसाइज का ये क्या हो जाएगा? सिनोनिम्स हो जाएगा। तो देखिए ये जो है ना कंडेम हो गया, कॉलम हो गया, ये सब गलत है, सिम्टम हो गया, ये सब क्या है? गलत है। तो मैं इसका सही करके आपको बता रहा हूँ कि इसको सही किस तरह से लिखिएगा। तो कंडेम को कैसे लिखिएगा? C O N D E M N, ठीक है। सिम्टम्स को कैसे लिखिएगा? तो S I M P T O M, symptom, ठीक है। सिम्टम का मतलब क्या होता है? लक्षण होता है, समझ में आ रहा है ना। तो देखिए यहाँ पर जो करेक्ट वर्ड जो दिया हुआ था, जो सही वर्ड था, वो कौन सा था? ऑटम था, ठीक है, ऑटम। बाकी ये सब, ये सब गलत है, तो मैं इसका सही भी बता चुका आप लोगों को। चलिए चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट में भी आपको वही बताना है, चार वर्ड दिया हुआ है आपको, इसमें से बताना है कौन सा वर्ड जो है सही है, ठीक है। तो बताइए प्रीकैरियस ये सही है, या प्रीकैरियस होगा यहाँ पे, ठीक है। देखिए ये भी गलत है, प्रेसिड ये भी गलत है, प्रिपरेशन ये भी गलत है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर सही क्या है, तो ऑप्शन सी जो है सही है, प्रीमियर, ये तो सही हो गया ना। अब देखिए यहाँ पर प्रीकैरियस जो है गलत दिया हुआ है, इसका सही कैसे होगा, तो P R E C A R I O U S, precarious का मतलब क्या होता है, अनिश्चित। क्या होता है, अनिश्चित, जो कि गलत दिया हुआ था तो मैंने इसको सही लिख दिया, ठीक है। प्रेसिड ये भी गलत दिया हुआ है, प्रेसिड होता है P R E C E D E, precede का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब बोल सकते हो आप लोग पूर्व, यानी पूर्व का, पहले का, समझ में आ रहा है ना। प्रेसिड का मतलब क्या होता है, आगे होना, यानी पूर्व का होना, यानी पहले ही वो चीज़ हो जाना, प्रेसिड उसको बोलते हैं, ठीक है। और प्रिपरेशन का मतलब क्या होता है, तो ज-, अच्छी तरह से जानते हो आप लोग, तैयारी करना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए प्रिपरेशन का जो स्पेलिंग दिया हुआ है वो भी गलत दिया हुआ है, कैसे होगा, तो P R E P A R A T I O N, preparation, ठीक है। तो कैसे होगा, प्रिपरेशन होता है, ठीक है। P R E P A R A T I O N, preparation का मतलब क्या हो जाएगा, तैयारी करना, ठीक है। तो यहाँ पर जो सही वर्ड जो दिया हुआ था वो क्या दिया हुआ था, प्रीमियर दिया हुआ था, तो ऑप्शन सी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये मैं जितने भी आपको बता रहा हूँ वो सब गलत वर्ड हैं, यानी ये सब ये गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत था, तो मैंने आपको सही वर्ड इसका बताया ताकि आप लोग सही वर्ड के, सही वर्ड का मीनिंग भी याद कर लो, ठीक है। अगर आप लोग जितना ज़्यादा वर्ड याद करोगे उतना आपका वर्ड पावर स्ट्रांग होगा और आपको वोकैब के सेक्शंस में, यानी सिनोनिम्स में, एंटोनिम्स में, सेंटेंस अरेंजमेंट में, है ना, इम्प्रूवमेंट में, किसी भी चीज़ में कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, ठीक है। चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी इसमें भी आपको चार वर्ड्स दिए हुए हैं और आपको एक सही वर्ड बताना है कि कौन सा वर्ड सही दिया हुआ है। तो देखिए पहला दिया हुआ है कोरेस्पोंडेंट, तो ये तो गलत है, ठीक है, ये वर्ड गलत है, ऐसा होता ही नहीं है, मैं सही करके बताऊंगा आपको, ठीक है। तो कमांडेंट ये भी गलत है, अटेंडेंट ये भी गलत है, तो सही क्या है, तो सुपरिटेंडेंट है, ठीक है। सुपरिटेंडेंट जो है वो सही है। तो देखिए कोरेस्पोंडेंट को कैसे लिखिएगा, तो C O double R E S P O N D E N T, ठीक है। तो कोरेस्पोंडेंट का मतलब क्या हो जाएगा, संवाददाता हो जाता है, ठीक है। अब देखिए कमांडेंट, कमांडेंट जो है ये भी गलत था, तो इसको सही कैसे लिखिएगा, तो C O double M A N D A N T, ठीक है। यहाँ पर ई की जगह ए होता तब जाकर ये सही होता। तो कमांडेंट का मतलब क्या होता है, सैनिक दल का प्रमुख अधिकारी, ठीक है। तो ये भी गलत था, मैंने सही करके बता दिया। अब देखिए सुपरिटेंडेंट तो सही है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अटेंडेंट ये कहाँ गलत था, तो देखिए A double T E N D A N T होता है, ठीक है, ना कि ई एन टी। तो यहाँ पर ई की जगह ए होता है। तो अटेंडेंट का मतलब क्या हो जाएगा, एम्प्लॉय या सर्वेंट होते हैं ना, उसी को क्या कहते हैं, अटेंडेंट कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपको दिया गया ऑप्शन था चार, इसमें से जो सही था वो कौन सा था, ऑप्शन सी जो है सुपरिटेंडेंट, वो सही था, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी देखिए इसमें भी आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं और चारों ऑप्शंस में से आपको जो सही वर्ड है उसी पर टिक करना है, वही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए पहला वर्ड है प्रोनाउंसिएशन, जो कि गलत लिखा हुआ है, ऐसा स्पेलिंग होता ही नहीं है, मैं बताऊंगा आपको प्रोनाउंसिएशन कैसे लिखते हैं। अब दूसरा है रिपरक्यूशंस, ये भी गलत है, ठीक है, यानी पहला भी गलत है, दूसरा भी गलत है। और तीसरा देखते हैं रिहेबिलिटेशन, रिहेबिलिटेशन ये जो है ये सही है, ठीक है, ये सही है। और ट्यूशन ये भी गलत है। तो देखिए प्रोनाउंसिएशन को कैसे लिखिएगा आप लोग, तो पी आर ओ, ठीक है, P R O N U N pronoun C I A T I O N, ठीक है। तो प्रोनाउंसिएशन इस तरह से लिखते हैं, इसका मतलब क्या होता है, उच्चारण होता है, ठीक है। अब प्रोनाउंसिएशन बोलिएगा, प्रोनाउंसिएशन, ठीक है, प्रोनाउंसिएशन, ठीक है, प्रोनाउंसिएशन होता है, ना कि प्रोनाउंसिएशन होता है, प्रोनाउंसिएशन होता है, ठीक है। तो प्रोनाउंसिएशन जो है इसका मतलब क्या होता है, उच्चारण होता है, ये जो कि गलत दिया होता है, मैंने सही स्पेलिंग आपको बता दिया। अब देखिए रिपरक्यूशंस, इसका भी मतलब यहाँ पर गलत दिया हुआ है वर्ड, तो इसको कैसे लिखिएगा, तो इसका जो सही इस तरह से लिखिएगा आप लोग, R E P E R C U double S I O N S. Repercussion का मतलब क्या हो जाएगा, तो इसका मतलब होता है नतीजा, है ना, नतीजा या प्रतिक्रिया टाइप का, इस तरह से हो जाएगा। रिहैबिलिटेशन ये जो है ये सही दिया हुआ है। ट्यूशन, ट्यूशन का जो स्पेलिंग दिया हुआ है वो भी गलत दिया हुआ है, तो कैसे इसका सही लिखिएगा आप लोग, T U I T I O N होता है, ठीक है, ट्यूशन होता है, यानी कोई कोचिंग संस्था जिसको आप लोग बोलते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ट्यूशन का स्पेलिंग गलत दिया हुआ था, सही वर्ड ये हो जाएगा। तो गाइज आज की इस क्लास में इतना ही। यदि वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। Bye bye, good night.